Hello everyone, welcome back in our YouTube channel V2 Academy. दोस्तों, अगर आप JEE Main 2022 के एग्जामिनेशन देने वाले हैं तो आप सभी के लिए यह वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है, ठीक है ना। सो मेक श्योर कि वीडियो को पूरी ध्यान से शुरू से लेकर के अंत तक देखिएगा। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं JEE Main 2022 के कट ऑफ के बारे में। हालांकि दोस्तों मैं आपको बता दूं, कट ऑफ का मतलब सिर्फ और सिर्फ इतना होता है कि आप जेईई मेन को क्वालिफाई करके जेईई एडवांस में अपीयर हो सके, ठीक है। यानी कि जेईई मेन क्वालिफाई करना और जेईई मेन के थ्रू एक बहुत ही बेहतरीन एनआईटी कॉलेज या फिर ट्रिपल IT college को अचीव करना, इन दोनों में काफ़ी ज़्यादा अंतर होता है, ठीक है। हालांकि दोस्तों अगर आप लोग सोच रहे हो कि सिर्फ जेईई मेन क्वालिफाई कितने मार्क्स पे की जाती है, कितने मार्क्स लाएं कि जेईई मेन हम क्वालिफाई कर जाएं, तो दोस्तों आउट ऑफ 300 में हम लोग बात करने वाले हैं कि कितने मार्क्स पे आप लोग जेईई मेन क्वालिफाई कर जाएंगे, ठीक है। जेईई मेन क्वालिफाई करने का मतलब सिर्फ और सिर्फ इतना होता है, मैंने आपको बता दिया है कि आप एडवांस में अपीयर हो सकते हैं, ना कि आपको बेस्ट एनआईटी कॉलेज या फिर बेस्ट ट्रिपल IT college मिले। दोस्तों चलिए कैटेगरी वाइज बात करते हैं, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं जनरल कैटेगरी का, ठीक है, कि अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो कितने परसेंटाइल मार्क्स, ठीक है, और कितने मार्क्स पे आप जेईई मेन क्वालिफाई कर जाएंगे। दोस्तों 88 परसेंटाइल से लेकर के 91 परसेंटाइल के बीच में अगर आपके आते हैं तो आप जेईई मेन क्वालिफाई कर जाइएगा जनरल कैटेगरी से, ठीक है। और इसके लिए दोस्तों आपको मार्क्स लाना होगा आउट ऑफ 390 मार्क्स कम से कम, ठीक है। अगर आप 90 मार्क्स ला देते हैं तो आप जेईई मेन क्वालिफाई करके जेईई एडवांस में आप अपीयर हो सकते हैं। लेकिन दोस्तों आपका टारगेट ये बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए, क्योंकि अगर आपका टारगेट 90 रहता है तो आप बिल्कुल पछतावा में रहेंगे, क्योंकि आपको अगर बेस्ट एनआईटी कॉलेज चाहिए तो कम से कम तो 180 मार्क्स प्लस तो आपके चाहिए ही चाहिए, ठीक है। वहीं दोस्तों बात करते हैं ओबीसी के बारे में, तो ओबीसी में कम से कम आपके 70 परसेंटाइल बनने चाहिए, ठीक है। 70 परसेंटाइल का दोस्तों मतलब होता है 65 मार्क्स के प्लस। हालांकि दोस्तों ये मार्क्स कभी-कभी आगे पीछे होते रहता है उस ईयर के कंपटीशन के हिसाब से, ठीक है। अगला बात आता है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी, ठीक है। अगर आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से हैं तो 60 से लेकर के 63 परसेंटाइल, अगर दोस्तों 60 से लेकर के 63 परसेंटाइल की बात करते हैं तो इसमें हम मार्क्स की बात कर रहे होते हैं लगभग 55 से लेकर के 60 नंबर, ठीक है। तो अगर आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में है 55 से 60 नंबर ला देते हैं तो आप जेईई मेन क्वालिफाई कर जाइएगा। उसके बाद दोस्तों एससी और एसटी की बात निकलकर सामने आती है, तो एससी में 40 परसेंटाइल, ठीक है, और 40 परसेंटाइल के लेकर बात करें तो 40 मार्क्स का लगभग आसपास, ठीक है। वहीं एसटी कैटेगरी में 35 परसेंटाइल, और अगर 35 परसेंटाइल को लेकर बात कर रहे होते तो लगभग आप मानकर चलिए 35 से लेकर के 40 नंबर के बीच में, ठीक है। नंबर और परसेंटाइल कभी-कभी आगे पीछे होते रहती है, ठीक है। जरूरी नहीं है कि 35 परसेंटाइल में 35 मार्क्स ही बने। कभी कभी कम भी हो जाता है और कभी कभी ज़्यादा भी हो जाता है, और ये डिपेंड करता है उस साल के कॉम्पिटिशन के हिसाब से, ठीक है ना।
दोस्तों आप में से ही काफ़ी सारे बच्चे ऐसे हैं जिनका क्लास इलेवेंथ कोविड की वजह से खराब हो चुका है, या फिर क्लास ट्वेल्थ में उन्होंने सही से प्रिपरेशन नहीं किया है, या तो फिर उनको पूरे सिलेबस का एक बार फिर से रिवीजन करना है, उनको क्रैश कोर्स ज्वाइन करना है, या फिर उनको कुछ नई चीज़ों को पढ़ना है। उसके अलावा मॉक टेस्ट देना है, प्रैक्टिस करना है। इन सभी चीज़ों का सिर्फ और सिर्फ एक ही सॉल्यूशन है, 45 डेज का प्लस सब्सक्रिप्शन। ये सिर्फ और सिर्फ आपको मिल रहा है 239 में। दोस्तों यहाँ पे शो कर रहा है 299, लेकिन जैसे ही आप इस कोड का यूज करिएगा we to ten, आपका 20% डिस्काउंट होकर के सिर्फ और सिर्फ 239 में आपको ये सभी चीजें मिल रहा है। यहाँ पे आप सभी को इंडिया के बेस्ट एजुकेटर मिल जाते हैं, उसके साथ में इंटरेक्टिव लाइव क्लासेस, ठीक है, वो आपको लाइव क्लासेस करवाते हैं और साथ में उसका रिकॉर्डिंग भी आपके एप्लीकेशन के अंदर सेव हो जाएगा। उसके बाद में दोस्तों लाइव टेस्ट एंड क्विजेस भी आप सभी को मिल जाता है, अनलिमिटेड प्रैक्टिस मिल जाता है, स्ट्रक्चर कोर्सेज एंड पीडीएफ भी मिल जाता है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए, आप पीडीएफ के थ्रू भी पढ़ना चाहते हैं तो वहां पे आप सभी को हर एक चैप्टर वाइज पीडीएफ भी प्रोवाइड की जाती है, और सिर्फ और सिर्फ 239 में, ठीक है। तो दोस्तों यही कोर्स अगर आप पहले खरीदते या फिर बाद में खरीदते तो आपको कम से कम दस हजार रुपये देना पड़ता, लेकिन आप इस ऑफर के तहत सिर्फ और सिर्फ आपको 239 में मिल रहा है, ठीक है। ऑफर बहुत लिमिटेड समय के लिए है, जाइए और डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अभी जाकर के जल्दी से परचेज करिए। कोड आप डाल लीजिएगा we to ten, आपका 20% का डिस्काउंट होकर के 239 में आपका हो जाएगा, ठीक है। इससे बढ़िया ऑफर आपके लिए बिल्कुल भी नहीं आने वाली, तो अभी समय है, जाइए और अपने मार्क्स को आप अच्छे प्रिपरेशन करके बूस्ट करिए।